ठीक है इस मेरा भी नवीन, आप देख रहे हैं Naveen Technical Zone. तो गाइस आज हम बात करेंगे Redmi 13C and Redmi 13C 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है how to record all calls, call recording settings के बारे में। तो गाइस अगर आप अपने फ़ोन में गाइस अगर आप कॉल रिकॉर्डिंग करना चाहते तो आज मैं आपको दो तरीके बताऊंगा जिससे आप कॉल रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। दो तरीके की बात करें गाइस, पहला तरीका ऑटोमेटिकली तरीके से एंड दूसरे तरीके की बात करें मैनुअल। तो गाइस आप कैसे यह दोनों ही तरीके से कॉल रिकॉर्डिंग कर पाएंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप पहले तो डायलर के ऑप्शन पे जाइएगा एंड यहाँ पे आपको ऊपर में थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है एंड सेटिंग्स पे जाना है। तो यहाँ पे आपको नीचे में कॉल रिकॉर्डिंग सेटिंग्स दी जाती है, तो आप क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ से आपको नीचे में ऑटोमेटिकली कॉल रिकॉर्डिंग में देखिए यहाँ पे आपको नीचे में एक ऑप्शन दिया जाता है ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड अननोन नंबर्स, तो आप इसे ऑन कर दीजिएगा। एंड यहाँ पे आप ऑलवेज रिकॉर्ड के ऑप्शन पे जाइएगा। तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं गाइस, आप जैसे ही कोई भी अननोन नंबर से आपको कॉल आता है तो वह ऑटोमेटिकली कॉल रिकॉर्ड हो जाता है। जैसे आप यह ऑप्शन को ऑन करते ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड दिस नंबर्स की बात करें तो यहाँ पे आपको चूज़ अ कॉन्टैक्ट का ऑप्शन दिया जाता है। तो यहाँ से आप अपने फ़ोन से कॉन्टैक्ट लिस्ट से नंबर सेलेक्ट करके कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते ऑटोमेटिकली तरीके से। एंड बात करेगा इस मैनुअल तरीके से कॉल रिकॉर्डिंग की, तो गाइस मैं आपको एक स्क्रीनशॉट के माध्यम से बताता हूँ। एंड गाइस आप जैसे ही कोई भी इंसान वगैरह को या फिर कॉन्टैक्ट्स वगैरह को कॉल लगाते तो आपको नीचे में एक रिकॉर्ड का ऑप्शन दिया जाता है। तो आप जैसे ही रिकॉर्ड के ऑप्शन पर क्लिक करते तो आप मैनुअल तरीके से कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते। तो इस टाइप से आप कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.